Hey guys, welcome back to my channel. Video start करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर आपने इस ड्रामा के प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको comment बॉक्स में मिल जाएगा। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि चियाओ लूफेन को अपने और हान के बारे में सब कुछ बता देती है, जिसके बाद चियाओ और हान की शादी हो जाती है। देन ये सभी लोग पार्टी कर रहे होते हैं जहाँ पर लूफेन ने मिंगचन के लिए सरप्राइज़ प्लान करके रखा था और वो उसे रिंग देकर शादी के लिए प्रपोज कर देती है। लेकिन मिंगचन सोच रहा होता है कि उसने अभी तक उसे सारा सच नहीं बताया है, इसलिए वो कुछ भी जवाब नहीं देता और उसके रिंग के बॉक्स को भी बंद कर देता है। लूफेन बहुत ही शॉक्ड होती है और वो रोने लगती है और फिर उससे कहती है कि मैं बस मजाक कर रही थी और वो रिंग को फेंक कर वहाँ से चली जाती है। और मिंगचन बहुत ही अपसेट हो जाता है और उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है कि उसे क्या करना चाहिए। देन मिंगचन एक बार जाकर ड्रिंक करने लगता है। वहाँ पर बाइबिन भी होती है और वो उसे देख लेती है और वो उसके पास आकर बैठ जाती है। लेकिन मिंगचन इतना ड्रंक होता है कि उसे बाइबिन में लूफेन नज़र आ रही होती है और वो उसे लूफेन समझकर बता देता है कि उसने उसका प्रपोजल क्यों रिजेक्ट किया। देन बाइबिन मिंगचन को वहाँ से लेकर जा रही होती है, तभी लूफेन उन दोनों को देख लेती है और फिर वो इन दोनों का पीछा करते हुए होटल तक आ जाती है और फिर मिंगचन को सोते हुए देखकर वो बाइबिन के पास आ जाती है। बाइबिन लूफेन से कहती है कि मुझे पता है कि मिंगचन ने तुम्हें रिजेक्ट कर दिया है और वो सिर्फ तुम्हें डेट कर रहा था, वो तुमसे शादी बिल्कुल नहीं करेगा क्योंकि उसकी कंपनी की कंडीशन अभी अच्छी नहीं है और उसे ननक की कंपनी की काफ़ी ज़रूरत है और तुम्हारी ऐसी हालत देखकर मैं बहुत ही खुश हूँ। और ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब मिंगचन की आँख खुलती है तो उसे वहाँ पर एक गुड बाय का नोट मिलता है और लूफेन अपने होम टाउन चली जाती है। मिंगचन उसे बहुत सारी कॉल्स करता है लेकिन वह उसका कॉल नहीं उठाती है। देन जियांग मिंगचन को बताता है कि कल रात वो बाइबिन से मिली थी और शायद उसी की वजह से वो यहाँ से चली गई है। जिसके बाद मिंगचन लूफेन के होम टाउन जाता है और उसे वहाँ से मना कर ले आता है और फिर वो कंपनी में एक पार्टी रखता है और सभी के सामने लूफेन को प्रपोज करके उससे एंगेजमेंट कर लेता है और उनकी एंगेजमेंट का वीडियो देखकर बाइबिन बहुत ही अपसेट हो जाती हैं। जिसके बाद इन दोनों के बीच सब कुछ अच्छा चल रहा होता है और मिंगचन उसे अपनी बहन के साथ डिनर पर लेकर जाता है, जहां पर उसकी बहन भी इन दोनों की शादी के लिए मान जाती है। देन मिंगचन त्यानरन से मिलने जाता है और उसे बताता है कि तुम सिस्टर के बारे में गलत सोचते आ रहे हो और वो उसे एक्सीडेंट की फ़ोटो देकर कहता है कि इसमें जो ट्रैफिक पुलिस खड़ा है उसका नंबर मैंने इसमें लिखा है, तुम इससे कॉल करके पूछ लो, वो तुम्हें सारी सच्चाई बता देगा। देन त्यानरन उस पुलिस ऑफिसर से मिलता है और उनसे उस एक्सीडेंट के बारे में पूछता है तो पुलिस ऑफिसर उसे बताता है कि उस एक्सीडेंट में तुम्हारे मॉम डैड तो मर चुके थे लेकिन तुम्हारे भाई को बहुत ज़्यादा चोट आई थी, इसलिए तुम्हारी बहन ने सबसे पहले उसे बचाया था। तब तक वहाँ पर हमारी पूरी टीम पहुँच गई थी लेकिन कार कभी भी ब्लास्ट हो सकती थी, लेकिन तुम्हारी बहन तुम्हें बचाने के लिए आगे बढ़ रही थी, मैंने ही उसे रोका था और फिर मैं तुम्हें बचाकर बाहर लाया था। ये सारा सच सुनने के बाद त्यानरन को बहुत ही गिल्ट होता है कि वो इतने सालों से अपनी बहन को गलत समझ रहा था। जिसके बाद त्यानरन अपनी बहन से मिलने जाता है और उसे सॉरी कहता है। उसकी बहन भी उसका सॉरी एक्सेप्ट कर लेती है और दोनों के बीच सब कुछ ठीक हो जाता है। देन नेक्स्ट डे मिंगचन और लूफेन का वेडिंग फ़ोटोशूट होता है, जहां पर लूफेन और चियाओ मिंगचन का वेट कर रहे होते हैं।
तभी वहाँ पर बाइबिन आ जाती है और उसे कहती है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है और उसे कहती है कि तुम कितनी बेवकूफ़ हो ना, तुम्हें अभी तक ये पता ही नहीं चला होगा कि मिंगचन तुम्हारे बिना जी ही नहीं सकता, उसे तुम्हारी किसकी ज़रूरत है। तो लुफेन कहती है कि तुम क्या कह रही हो, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। तो बाइबिन उसे कहती है कि तुम इस बारे में अच्छे से सोचना और फिर वो वहाँ से चली जाती है। फिर मिंगचन यहाँ पर आ जाता है और कहता है कि सॉरी मैं लेट हो गया। उसके बाद वो दोनों वेडिंग फ़ोटोशूट कर लेते हैं। फिर लूफेन चाओ के साथ घर आ जाती है और उसे जो बाइबिन ने कहा था उसके बारे में सोचने लगती है और फिर लूफेन को सब समझ आ जाता है कि बाइबिन ने क्या कहा था। फिर वो सोचने लगती है कि जब ये पहली बार वॉशरूम में मिले थे तो उसके सीपीआर देने की वजह से मिंगचन ठीक हो गया था और हॉस्पिटल में भी उसने उसे किस किया था और contract साइन करने के लिए बोल रहा था और नेक्स्ट डे उसका नेबर बन गया और फिर कैसे वो उसे डेटिंग के लिए मना रहा था। ये सारी चीज़ें सोचने के बाद लुपेन बहुत ही अपसेट हो जाती है और सोचती है कि यानी मैं सिर्फ उसकी मेडिसिन हूँ। देन नेक्स्ट डे लूफेन और मिंगचन की शादी होती है जहाँ पर सभी लोग बहुत खुश होते हैं, लेकिन लूफेन नहीं, वो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में सोच रही होती है। और फिर वो मिंगचन से पूछती है कि क्या तुमने मुझसे कभी झूठ बोला है? तो मिंगचन कहता है कि नहीं। तो लूफेन जाती है और उनके जो सारे फ़ोटोज़ रखे थे उन्हें गिरा देती है और गुस्से में यहाँ से चली जाती है। सभी लोग शॉक्ड होते हैं, लेकिन मिंगचन समझ जाता है कि शायद लूफेन को सब कुछ पता चल गया है। फिर लूफेन घर आने के बाद बहुत ज़्यादा रोती है और वो मिंगचन से बात करना ही छोड़ देती है। फिर मिंगचन उसे मैसेज करता है, उसे बताता है कि तुम्हारे घर में एक लेटर है जो मैंने बहुत टाइम पहले लिखा था। फिर वो लेटर को पढ़ती है जिसमें लिखा होता है कि स्टार्टिंग में हम एक्सीडेंटली मिले थे और शुरू में बस मैं सर्वाइव करने के लिए तुम्हें डेट करना चाह रहा था, लेकिन धीरे धीरे मुझे पता ही नहीं चला और मैं तुम्हें सच में लाइक करने लग गया। और मैंने तुम्हें सच अब तक इसलिए नहीं बताया क्योंकि मैं डर रहा था कि मैं तुम्हें खो दूंगा। लेकिन लूफेन तो बहुत ज़्यादा हर्ट थी। वो उसे मैसेज करती है कि तुमने मेरी कंपनी में जो भी पैसा लगाया है मैं वो वापस कर दूंगी। फिर मिंगचन लूफेन से मिलने आ जाता है और उसे फोर्सली किस करने लगता है तो लूफेन उसे एक थप्पड़ मार देती है। तो मिंगचन कहता है कि यानी तुमने मुझे अभी भी माफ़ नहीं किया है। फिर वो इसे contract दिखाता है और कहता है कि मैंने इस पर साइन कर दिए हैं और तुम्हें मेरी सारी इन्वेस्टमेंट के पैसे वापस करने पड़ेंगे। तो लूफेन कहती है कि हाँ, मुझे तुम्हारी एक भी चीज़ नहीं चाहिए। फिर मिंगचन वहाँ से चला जाता है, जिसके बाद लूफेन अपनी कंपनी के लिए एक नया इन्वेस्टर ढूंढने लगती है, लेकिन सभी उसको मना कर रहे होते हैं। लेकिन फिर उसे एक इन्वेस्टर मिल जाता है, लेकिन वो उसे सजेस्ट करता है कि उसे अपनी वाइन में थोड़ा चेंज करना चाहिए ताकि वो लोगों को पसंद आए और इसके लिए वो लूफेन को किसी को डेट करने के लिए बोलता है ताकि इसके लिए उसे इंस्पिरेशन मिले। लेकिन लूफेन कहती है कि मैं अभी किसी को भी डेट नहीं करना चाहती हूँ। फिर वो इन्वेस्टर मिंगचन को बुलाता है और लूफेन से कहता है कि मुझे तुम दोनों की लव स्टोरी के बारे में पता है, तुम दोनों फिर से साथ रहो और फिर एक अच्छी सी वाइन बनाना, फिर मैं उसमें इन्वेस्ट करूँगा। ये बोलकर वो चला जाता है। फिर मिंगचन लूफेन के साथ उसकी कंपनी आ जाता है और उसे कहता है कि मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी बस एक कंडीशन है कि तुम्हें मेरे साथ किस contract साइन करना पड़ेगा।
और मैं अपनी बीमारी को सर्वाइव करने के लिए तुम्हें हर रोज़ किस करूँगा। तो लुफेन मन में सोचती है कि मुझे हाँ कह देना चाहिए, आखिर ये इसकी बीमारी का सवाल है। फिर लुफेन contract साइन कर देती है और contract के हिसाब से वो उसके घर पर आकर रहने लग जाती है और वो अपनी जॉब पे जाने के लिए रेडी होती है और मिंगचन के सामने आकर खड़ी हो जाती है और उसके किस करने का वेट करती है, लेकिन मिंगचन कुछ भी नहीं करता तो फिर वो अपनी जॉब के लिए चली जाती है। और फिर दिन ऐसे ही बीतते जाते हैं और मिंगचन लुफेन को बिल्कुल भी किस नहीं करता है और उसकी कंडीशन और भी ज़्यादा ख़राब होती जाती है। लुफेन की कंपनी की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है और इन्वेस्टर उसकी कंपनी में इन्वेस्ट कर देता है। तो मिंगचन उससे कहता है कि अब तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है तो चलो हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। तो लुफेन कहती है कि पहले मैं अपने सारे कलीग्स के साथ सेलिब्रेट करूँगी। तभी यहाँ पर जियान आ जाता है और वह कहता है कि मुझे तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत है और वो लुफेन को यहाँ से लेकर जाता है और उससे पूछता है कि क्या तुम फिर से मिंगचन से प्यार कर सकती हो। तो लुफेन देख लेती है कि मिंगचन उनकी बातें सुन रहा है तो वो जानबूझकर कहती है कि बिल्कुल भी नहीं, मैं उससे बहुत ही नफरत करती हूँ और मैं उसे कभी माफ़ नहीं करूँगी। लेकिन फिर भी जियांग उसे समझा रहा होता है और उसे कहता है कि मिंगचन एक पेशेंट है और उसे तुम ही बचा सकती हो, लेकिन लुफेन नहीं मानती है। तभी जियांग मिंगचन को खींच कर लाता है तो लुफेन उसे कहती है कि मैं तुम्हारे लिए अब कुछ भी फील नहीं करती हूँ। तो मिंगचन उसे कुछ भी नहीं कहता है और वहाँ से जियांग को लेकर चले जाता है। फिर मिंगचन त्यानरन से मिलने जाता है और उसे बता देता है कि मैं कभी भी मर सकता हूँ और मेरे जाने के बाद तुम्हें ही कंपनी को संभालना है और तुम सिस्टर का भी अच्छे से ध्यान रखना। इधर लूफेन जब घर आती है तो उसे गुड बाय का नोट मिलता है और मिंगचन ये घर उसके नाम पर करके चले जाता है और ये नोट देखकर लूफेन रोने लग जाती है। जिसके बाद जब लूफेन कंपनी में काम कर रही होती है तभी वहाँ पर जियांग आता है और उसे कहता है कि तुम कैसी लड़की हो, मिंगचन ने तुम्हारे लिए कितना कुछ किया है, लेकिन तुम्हें तो उसकी ज़रा भी नहीं पड़ी है। मैं अभी भी तुमसे भीख मांग रहा हूँ, तुम ही उसे बचा सकती हो, क्योंकि मैं अपने फ्रेंड को ऐसे मरते हुए नहीं देख सकता हूँ। तो लुफेन शॉक हो जाती है और उससे पूछती है कि क्या कहा तुमने। जियांग उसे बताता है कि मिंगचन अभी हॉस्पिटल में है और उसकी कंडीशन बहुत ही क्रिटिकल है। ये सुनकर लुफेन जल्दी से दौड़कर हॉस्पिटल आती है और देखती है कि मिंगचन की हालत बहुत ही ख़राब है। ये देखकर वो रोने लगती है और कहती है कि सब मेरी गलती है। तभी मिंगचन की सिस्टर उसे संभालती है और कहती है कि तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है और मैं बहुत खुश हूँ कि मिंगचन तुम्हारे साथ बहुत खुश था और तुम टेंशन मत लो, मैं मिंगचन को कुछ भी नहीं होने दूँगी। फिर लुफेन डॉक्टर से पूछती है कि क्या सच में मेरी किसकी वजह से मिंगचन ठीक हो सकता है। तो डॉक्टर कहता है कि नहीं, ये सब तुम्हारी किसकी वजह से नहीं हो रहा था, बल्कि ये सब तुम्हारे प्यार से साथ रहने की वजह से हो रहा था और इसी वजह से मिंगचन अब तक ठीक था। तो लुफेन कहती है कि मैं अभी भी मिंगचन को ही पसंद करती हूँ। फिर लुफेन मिंगचन के पास आ जाती है और मिंगचन को होश आ जाता है और वो उससे पूछता है कि क्या तुमने मुझे माफ़ कर दिया है। वो मिंगचन को किस करती है और कहती है कि तुम्हें कुछ भी नहीं होगा और मुझे जियांग ने सब बता दिया है कि तुम अब्रोड जाने वाले हो ट्रीटमेंट के लिए। और वो पूछती है कि तुम कब जाने वाले हो, तो मिंगचन कहता है कि एक हफ्ते बाद। तो लुफेन कहती है कि हमारे पास सात दिन का टाइम है, हम इन सात दिनों में घूमने जाएंगे और बहुत सारी फ़ोटोज़ क्लिक करेंगे और फिर अब्रोड जाकर भी तुम मुझे मिस करना और मैं ये सारी फ़ोटोज़ देखकर तुम्हें मिस करूँगी। फिर हम देखते हैं कि मिंगचन और लुफेन घर आ जाते हैं और फिर मिंगचन उसे रिंग पहनाता है और उसे फिर से प्रपोज़ करता है।
फिर नेक्स्ट डे लूफेन मिंगचन से मिलने के लिए हॉस्पिटल जाती है, लेकिन वो वहाँ पर होता ही नहीं है। और उसने एक लेटर छोड़ा होता है जिसमें लिखा होता है कि जब तक तुम्हें ये लेटर मिलेगा तब तक मैं यहाँ से जा चुका हूँ और लिखा होता है कि जब मैं तुमसे पहली बार मिला था तब से ही मैं कुछ फील करने लगा था, और अगर मैं कभी वापस नहीं आया तो तुम मुझे भूल जाना और सोच लेना कि मैं कभी एग्जिस्ट ही नहीं करता था। ये लेटर पढ़ने के बाद लूफेन बहुत ही रोने लग जाती है और कहती है कि मैं तुम्हें कभी नहीं भूलूंगी। और वो मिंगचेन का वेट करती रहती है और ऐसे ही छः महीने बीत जाते हैं और लूफेन अब मिंगचेन की कंपनी के साथ काम कर रही होती है और वो काफ़ी फेमस हो चुकी होती है, लेकिन वो सिर्फ मिंगचेन के वापस आने का वेट कर रही होती है। जिसके बाद वो एक जगह पर जाकर अपनी और मिंगचेन की सारी पुरानी मेमोरीज़ को याद कर रही होती है। तभी यहाँ पर मिंगचेन आ जाता है और लूफेन उसे देखकर बहुत खुश होती है और वो बेहोश होने वाली होती है तो मिंगचेन उसे आकर पकड़ लेता है और फिर वो उसे किस करता है और इसी के साथ इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। इसी तरह और भी इंटरेस्टिंग ड्रामास देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching.